हेलो गाइज, स्वागत है आपका हमारे Online Typing Course की Class-2 में। क्लास वन में आपने सीखा था होम रो की के लिए आपकी फिंगर पोजीशन है जो कीबोर्ड पर क्या होनी चाहिए। इस क्लास में हम सीखने जा रहे हैं Upper Row की के लिए आपकी फिंगर पोजीशन है कीबोर्ड पर क्या होगी। Hi, my name is Sumit Nain, I am a typing trainer और चलिए शुरू कर लेते हैं। So let's begin. Guys, जैसा कि हमने पिछली वीडियो में होम रो की के लिए हमारी फिंगर पोजीशन क्या होनी चाहिए वो सीखा था। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इस वीडियो को पूरा देखने से पहले वह वीडियो जरूर देख लीजिएगा। तो गाइज, Upper Row, ये हमारी Upper Row है। Upper Row में लेफ्ट हैंड की लिटिल फिंगर से हमने क्यू को प्रेस करना है, लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर से डब्ल्यू को प्रेस करना है, मिडल फिंगर से ई को प्रेस करना है, इंडेक्स फिंगर से आर को प्रेस करना है। ठीक है, टी और वाई को हमने बीच में छोड़ देना है। इन राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर से यू को प्रेस करना है, मिडल फिंगर से आई को प्रेस करना है, रिंग फिंगर से हमने ओ को प्रेस करना है और लिटिल फिंगर से हमने पी को प्रेस करना है। तो गाइज देख सकते हैं Q W E R, T और वाई को हमने बीच में छोड़ दिया था। लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर के नज़दीक है टी, तो लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर से हम टी को प्रेस करेंगे और राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर के नज़दीक है वाई, तो राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर से हमने वाई को प्रेस करना है। ठीक है, यू आई ओ पी। ठीक है, ये हमारी Upper Row की के लिए फिंगर पोजीशन है, Q W E R T Y U I O P। ठीक है, अभी इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं हम। Q W E R space T Y space U I O P space, Q W E R space T Y space U I O P space. ठीक है, double Q double W double E double R double T double Y double U double I double O double P। ठीक है गाइज, आपने इस वीडियो में सीखा Upper Row के अंदर आपने किस फिंगर से किस की को प्रेस करना होता है। गाइज, नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे लोअर रो के अंदर आपने किस फिंगर से किस की को प्रेस करना होता है। जैसे ही आपकी लोअर रो की फिंगर पोजीशन कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद हमारी typing प्रैक्टिस स्टार्ट होगी। आप कम से कम दिनों में आपकी typing स्पीड और typing एक्यूरेसी को ईजिली हमारे इस कोर्स के द्वारा बूस्ट कर सकते हो। तो अगर नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचता है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी आपका typing से रिलेटेड वीडियो मिस न हो पाए। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। See you soon.